Rajoun बाजार से सटे चकसपिया गांव में कृषि मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार कटिहार में नव पदस्थापित जिला कृषि पदाधिकारी दिनकर कुमार सिंह के माता स्वर्गीय शकुंतला देवी को श्रद्धांजलि देने पहुंचे थे। कृषि मंत्री ने मौके पर कृषि विभाग से लेकर वरीय अधिकारियों के बीच खरीफ फसल की पैदावार की विस्तृत जानकारी ली। इस मौके पर कृषि पदाधिकारी सुदामा महतो, भूमि संरक्षण उपनिदेशक बालेश्वर प्रसाद सिंह, जिला उद्यान पदाधिकारी डॉक्टर अमृता, पौधा संरक्षण सहायक निदेशक अरविंद कुमार, रसायन सहायक निदेशक विकास कुमार, कृषि अभियंत्रण सहायक निदेशक मंटू कुमार, बीईओ मोहम्मद सिराज से कम खर्च, कम पानी, कम समय में अधिक उत्पादन व जैविक खेती को बढ़ावा देने आदि के बारे में विशेष तौर पर किसानों को प्रेरित करने के लिए कहा। वहीं मौके पर Rajoun प्रमुख प्रखंड के भाजपा और जदयू के नेता व कार्यकर्ता मौजूद थे। सीमावर्ती राज्यों से शराब लेकर banka के रास्ते मुंगेर जिले के खड़गपुर जाने की योजना को उत्पाद विभाग की छापेमारी ने विफल कर दिया। उत्पाद विभाग की ओर से लगातार अवैध शराब को लेकर छापेमारी अभियान चलाई जा रही है। साथ ही banka जिले के सभी अंतर्राज्यीय सीमा पर सघन वाहन चेकिंग अभियान भी चला रही है। इसी के तहत गुरुवार को सब इंस्पेक्टर प्रमोद कुमार मंडल के नेतृत्व में banka जिला के katoriya रेलवे पुल के पास डिजायर गाड़ी से तीन शराब तस्कर समेत दो सौ अट्ठासी बोतल शराब के साथ तीन तस्करों को गिरफ्तार किया गया। वहीं दूसरी तरफ katoriya बाजार से एक मोटरसाइकिल पर सवार दो लोगों को पकड़ा गया। साथ ही गाड़ी से अड़तीस बोतल शराब भी बरामद हुई। इस संबंध में उत्पाद निरीक्षक banka अरुण कुमार झा ने बताया कि पकड़े गए तस्कर के पास से भारी मात्रा में शराब बरामद की गई है। साथ ही एक डिजायर गाड़ी व एक मोटरसाइकिल भी बरामद की गई है। दोनों जगहों से शराब के साथ पांच लोगों की गिरफ्तारी की गई है। बिक्की कुमार, संतोष कुमार तिवारी, मुन्ना कुमार, आकाश कुमार, राहुल कुमार को शराब के साथ गिरफ्तार किया गया है। उत्पाद विभाग की ओर से banka जिले के सभी क्षेत्रों में पूर्ण शराबबंदी को लेकर लगातार छापेमारी की जा रही है।
पुल है, उसी पुल पर से बरामद हुआ है। देवघर से शराब लेकर के आ रहा था और इसको खड़गपुर जाना था, मुंगेर। इस शराब ये कार एक बरामद हुआ है, मारुति स्विफ्ट डिजायर, इसमें तीन जो व्यक्ति सवार थे तीनों को गिरफ्तार किया गया। बारह कार्टून सवार डिक्की में लोडेड था, गाड़ी को जब्त कर लिया गया है और गिरफ्तार व्यक्तियों को न्यायिक हिरासत के लिए भेजा जा रहा है।
कौन कौन
जो गिरफ्तार हुए हैं वो तीन व्यक्ति हैं और तीनों जो है खड़गपुर के ही हैं। आपको हम नाम बता देते हैं। उसमें एक है विक्की कुमार, चालक हैं ये, ये देवघर का रहने वाला है। संतोष कुमार तिवारी, ये भी देवघर का है। और मुन्ना कुमार, ये संग्रामपुर मुंगेर का है।
कीमत की होगी शराब ये सर?
वो इसके अलावा एक बाइक भी वहीं पर जब्त की गई है।
और सर जो बाइक से पकड़ा गया सर?
उस बाइक पर दो लोग सवार थे, उसमें अड़तीस बोतल जो है रॉयल स्टैग का है, सभी तीन सौ पचहत्तर एम एल साइज का है। और ये जो दोनों सवार हैं इनका नाम है आकाश कुमार और राहुल कुमार। ये आकाश कुमार मुंगेर हवेली खड़गपुर के और राहुल कुमार भी राहुल कुमार देवघर के रहने वाले हैं।
मतलब पाँच लोगों की गिरफ्तारी हुई।
पाँच तस्करों की गिरफ्तारी हुई है। इसमें आपूर्तिकर्ता, प्राप्तकर्ता, ट्रांसपोर्टर सभी लोग शामिल हैं।
और तस्कर।
इसमें।
banka के amarpur थाना क्षेत्र के सुल्तानपुर गांव में बकाया रकम मांगने गए एक वृद्ध को रिश्तेदारों ने पीट कर बुरी तरह से जख्मी कर दिया। जख्मी मोहम्मद आफ्ताब का प्राथमिक उपचार स्थानीय रेफरल अस्पताल में किया गया। मामले को लेकर जख्मी ने बताया कि मोहम्मद संटू उर्फ मीर अख्तर ने पूर्व में आठ हजार रुपये कर्ज में लिया था। जब बकाया रकम की मांग करने गया तो मीर अख्तर, मोहम्मद हैदर, मोहम्मद अंसार समेत छह लोगों ने गाली गलौज किया, जिसका विरोध करने पर लोहे की सरिया और तलवार से प्रहार करते हुए जख्मी कर दिया। मामले के लिखित आवेदन जख्मी ने थाने में देते हुए कार्रवाई करने की मांग की है। थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि आवेदक के द्वारा दिए गए आवेदन पर अनुसंधान किया जा रहा है। पेट्रोल एवं डीजल की बढ़ती कीमतों के विरोध में कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं ने पार्टी के प्रखंड अध्यक्ष प्रदीप कुमार चतुर्वेदी के नेतृत्व में विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने पार्टी मुख्यालय परिसर से जुलूस निकालकर केंद्र एवं राज्य सरकार के विरोध में जमकर नारेबाजी की। जुलूस में मुख्य रूप से amarpur विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी राकेश सिंह, जिला उपाध्यक्ष अजय कुमार चक्रवर्ती, जिला महासचिव सच्चिदानंद शाह, महिला कांग्रेस मोर्चा की प्रदेश महासचिव सह मीडिया प्रभारी कंचना सिंह उपस्थित हुई। मौके पर कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए राकेश सिंह बिहार सरकार पर जमकर अपनी भड़ास निकालते हुए कहा कि बिहार सरकार वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के संक्रमण रोकने में पूरी तरह विफल साबित हुई है। सिर्फ बिहार की जनता को गुमराह करना ही इनकी दिनचर्या बन गई है। जिला उपाध्यक्ष अजय कुमार चक्रवर्ती ने कहा कि आज पूरे देश में कोरोना वायरस के संक्रमण फैलने से आम लोग परेशान हैं, लेकिन केंद्र एवं बिहार सरकार के कानों में जू तक नहीं रेंग रही है। इन्होंने केंद्र एवं बिहार सरकार से अविलंब डीजल, पेट्रोल एवं गैस में बढ़ाई गई कीमत को वापस लेने की मांग की। मौके पर पार्टी के प्रखंड अध्यक्ष समेत अन्य कार्यकर्ताओं ने अपनी मांग पत्र का एक ज्ञापन बीडीओ को सौंपा। इस अवसर पर प्रखंड उपाध्यक्ष पूर्णिमा चक्रवर्ती, प्रखंड सचिव राकेश कुमार भगत, उमाशंकर दास, सेवा दल के इबरार आलम, ढीबू तांती, सिंटू दास समेत दर्जनों की संख्या में कार्यकर्तागण उपस्थित थे। banka के Fullidumer प्रखंड में शुक्रवार को जीविका के प्रखंड परियोजना प्रबंधक संजीव कुमार एवं नोडल पदाधिकारी अजय प्रताप सिंह के नेतृत्व में आयोजित ऋण समिति के सदस्यों की बैठक संपन्न हुई। बैठक में दुकान के लिए ग्यारह एवं बकरी पालन के लिए तेईस दीदियों को चयनित किया गया। बैठक में क्षेत्रीय समन्वयक ब्रजेश कुमार पाठक, सामुदायिक समन्वयक कन्हैया कुमार, प्रीति कुमारी एवं रोहित कुमार, एमआरपी आनंद panjwara एवं राहुल रंजन सहित दर्जनों अन्य उपस्थित थे। बैठक में स्वरोजगार के लिए आवेदन देने वाली दीदियों को उनकी कार्यशैली एवं सक्रियता पर विस्तार से चर्चा के बाद चयनित किया गया। एमआरपी राहुल ने बताया कि दुकान के लिए किस्तों में ऋण दिया जाता है। उन्नति करने वाली दीदियों को ऋण की अगली किस्त का भुगतान किया जाता है।
banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के इटहरी गांव में आपसी विवाद को लेकर मारपीट में पति पत्नी जख्मी हो गए। जख्मी दिनेश यादव एवं इनकी पत्नी प्रमीला देवी का प्राथमिक उपचार स्थानीय रेफरल अस्पताल में डॉक्टर अशोक कुमार शाह के द्वारा किया गया। जख्मी की गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए मायागंज भागलपुर रेफर कर दिया गया। मामले को लेकर अस्पताल परिसर में जख्मी दिनेश यादव ने बताया कि गांव के ही रघु यादव नशे में धुत होकर उत्पात मचा रहा था। समझाने के बाद रघु यादव, मटरू यादव, गौतम यादव, अनिल यादव, पवन यादव, कैलाश तांती समेत दो दर्जन युवक गाली गलौज करते हुए जबरन घर में घुस गए और लाठी डंडा से प्रहार करते हुए मुझे और मेरी पत्नी को जख्मी कर दिया। मामले को लेकर जख्मी ने थाने में लिखित आवेदन देकर कार्रवाई करने की मांग की है। थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि आवेदक के द्वारा दिए गए आवेदन पर अनुसंधान किया जा रहा है।